हालो फ्रेंट्स वेलकम टो एडी हल्पलाइन आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा अगर आपके पास कोई फ्रॉंट लोड फुली आटोमेटिक वाशिंग मेशिन है तो उसमें एक PCB यानि प्रिंटेट सार्किट बोर्ड होता है अगर वो किसी करणबर्श खराब हो जाए तो आप उसे कैसे रिप्लेस कर सकते है और इसके लिए आपको कितना खर्चा आएगा और यह सार्किट बोर्ड चेंज करने का पूरा प्रसेडियूर मैं आपको दिखाऊंगा मेरे हाथ में यह जो सार्किट बोर्ड आप देख रहे है यह बोश फुली आटोमेटिक 8 kg वाशिंग मेशिन का सार्किट बोर्ड है यह फूरी तरह से खराब हो चुका है और इसे ठीक करने के लिए मैंने कास्टोमार के आपको पूरी कहानी बताता हूँ यह देखिए मेरा जो वाशिंग मेशिन है कुछ दिन तक बंद परा था क्योंकि मैं बाहर गया हुआ था काम से जब मैंने बाहर से लोट के आया तब मेशिन को मैंने जब भी ओन करने की कोशिश की यह एरोर कोड 56 शो हो रहा था उसके बाद मैंने कास्टोमर के एर पर ओनलाइन मेरा सर्विस रिक्वेस्ट रेजिस्टर किया आप चाहे तो आप भी ओनलाइन रेजिस्टर कर सकते है आपका कोई कॉम्प्लेंट है तो और आप कैसे online register कर सकते हैं आपका complaint बोश के website पे इस regarding एक video already channel में है इस video का link description में मिल जाएगा आपको और अगर आप online register करना चाते हैं आपका complaint तो पहले बोश का website में जाके आपका जो product है उसको पहले वहाँ पे register करना पड़ेगा और आप कैसे यह registration करेंगे इस related video already channel में है इसका link भी description में मिलेगा जब technician विजिट किया मेरा घर पे तो पहले machine का जो उपर वाला part है उसे उन्होंने खोला और machine का जो top part है इसे खोलने के लिए machine के back side पे दो screw है दोनों screw को खोलने के बाद उपर वाला ये part आसानी से खोल सकते हैं अब उपर वाला part जो था इसे हटाने के बाद हमने देखा यहाँ पे कम से कम 20 से 25 कॉक्रोचों ने यहाँ पे घर बना लिया था और एक एक करके हमने उन कॉक्रोचों को भगाया और इन कॉक्रोचों ने क्या किया यह जो PCB है इसके उपर कॉक्रोचों ने टॉयलेट किया इससे क्या हुआ PCB का जो वायरिंग है यह पूरी तरह खराब हो गया और जब इस पे machine को on किया मैंने तो यह पुरा short circuit होके यह PCB बिगर गया तो उसके बाद उन्होंने बोला इसे रिप्लेस करना पड़ेगा और यह रिप्लेस्मेंट वायरिंटी के अंडर में नहीं आता है क्योंकि यह कॉक्रोचों ने खरब किया इसलिए इस PCB का जो प्राइस था और मुझे पे करना पड़ा लेकिन इस PCB को लागाने के लिए जो सर्विस चार्ज या टेक्निशियन भाईस आपका जो विजिट है और मुझे नहीं पे करना पड़ा क्योंकि मेरा मेशिन वायरिंटी पिरियोड में ही था इसके एज टू य सर्विस सेंटर से ही मिलेगा आप खुद से इसे रिटेल में पर्चस नहीं कर सकते हैं इस फोटो में आप देख सकते हैं उपर बला यह जो रेट कलर के एरो से मैंने मार्क किया है यह है पार्ट नमबर और इसका पार्ट नमबर है 12034042 यानि मेरा जो वाशिंग मिशिन है उसके हिसाब से यह पार्ट नमबर का पीसी भी सुटेबल रहेगा और इसका प्राइस यहाँ पे दिखा रहा है 2025 यानि अप्रोक्सेमेटली 2000 रुपिस और मेरा वाशिंग मिशिन का जो मोडेल नमबर है उसके हिसाब से कौन सा पार्ट नमबर का पीसी भी इसमें तो उन्होंने इस वाशिंग मिशिन जो था मेरा इसका मोडेल नमबर उनका हेड़ ओविस में इनफर्म किया और उनका जो कॉंप्यूटर सिस्टेम है वहाँ पे इस मोडेल नमबर को डालने के बाद यह स्क्रीन शॉट वहाँ से टेक्निशियन को भेजा था जिसमें यह प 500 रुपीज आडवांस किया उसके बाद यह पार्ट्स आप देख सकते हैं यह पे लिखा हुआ है पार्ट्स पर रिपेर्स एंड नॉट फॉर रिटेल सेल इस तरह का एक बॉक्स में वह जो पीसीवी था उसे लेके टेक्निशियन भाई सब 10 दिन के बाद मेरे घर पे पूल डेस्क्रिप्शन दिया हुआ है यहाँ पे इसका पार्ट नंबर आप देख सकते हैं और इसके नीचे यह जो प्राइस है 2025 यह भी आप देख सकते हैं और आपका वाशिंग मेशिन के लिए पीसीवी या कोई भी पार्ट्स अगर भी गड़ जाता है तो उसके लिए फिक्स टेख पार्ट नंबर होता है यह जो टेकनिशियन भाई साभ आते है उनको पता होता है यह लोग उनका जो हेड आफिश है वहाँ पे कल करके बाते है और वहाँ पे ओनलाइन चेक करने के बाद वो लोग बोल सकते है आपको इसके लिए अप्रोक्षिमेटली कितना खर्चाएगा, मैंने इस पार्ट का जो प्राइस है, वो कितना है, इसको चेक करने के लिए ओनलाइन ट्राई किया बहुत, लेकिन कास्टोमर्स के लिए ये कितना प्राइस में आता है, ये कोई लिंक अवेलेवल नहीं है, ये जो मैंने स्क्रिंशॉट दिखाया था, इसका प्राइस कितना है, ये वो टेक्निशियन भैसे भी मुझे दिया था, इस स्क्रिंशॉट को उनका जो हेड़ा भिशे, वो हासे इनको भेजा था, उसके बाद ही उन्होंने मुझे बता है इसका प्राइस कितना है, इस बोक्स के अंदर एक प्लास्टिक का रैपर में ये पी सकता है, इसलिए जो टेक्निशियन आये थे, वो सर्जिकल गलब्स पहन के ही इसे ओपिन किया, और इसे यहाँ पर इंस्टल भी किया, देखिए ये इंस्टलिंग प्रोसेस चल रहा है अब, देखिए अगर आपके पास किसी भी ब्रैंट का वाशिंग मिशिन है, चाहे फ् जाए से, चुहा आसानी से वाशिंग मेशिन में एंटर नहीं कर सकता, लेकिन कॉक्रोस आसानी से ही आपका जो मेशिन है, उसमें एंटर कर सकता है, क्योंकि अगर आप मेशिन का जो बैक साइड है, वहाँ पर देखते हैं, तो आपको बहुत सारा ऐसा होल्स दिखाई कुस नेप्थलिन बॉल्स मेशिन के आंदर डाल सकते है, अब चाहे तो कुस नेप्थलिन बॉल्स को मेशिन का जो स्टैंड है, उसके नीचे भी राख सकते है, क्योंकि आप जानते है, नेप्थलिन का जो स्मेल है, वह कॉक्रोस को पसंद नहीं है, उसलिए नेप्थलिन डालने से कौकड़ो से आप ए ठिक नहीं पाएंगे और फिर भी आगर कौकड़ो चपको आप भागा नहीं सकते तो आप एक कम कर सकते है मॉर्टिन या दूसरा कोई भी ब्रेंट का जो कौक्रो किलर स्प्रे आता है उसे आप मेशिन के नीचे या साइड में स्प्रे कर सकते हैं देखिए ये इंस्टॉलेशन कॉम्प्लिट हो गया है मेशिन पहले जासे फिर से काम कर रहा है आप कोई एरोर कोड यहाप नहीं देख सकते हैं तो आप लोगों ने देखा कॉक्रोचो के बज़ए से मेरा 2000 रुपे का नुक्सन हो गया है औ और यह वारेंटी में नहीं आता है यह मुझे पहले से नहीं पता था अगर आपके घर में भी कोई चुका आना जाना रहता है तो आप पहले से ही सब्धन हो जाए और आपका नुक्सन होने से आप बचिए वीडियो को लाज तक देखने के लिए धन्यवाद अगर वीडिय को अच्छा लगा है तो लाइक किजिए और चैनल को सब्सक्राइब किजिए